Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम प्रॉपर्टीज़ ऑफ EIGEN VALUES पढ़ेंगे। लास्ट क्लास में हमने सीख लिया कि किस तरीके से EIGEN VALUES निकाली जाती हैं, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ EIGEN VALUES बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं उन पर बेस्ड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना पड़ेगा अगर आपको प्रॉपर्टीज़ पता होंगी तो डायरेक्ट आप क्वेश्चन कर सकते हो। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस सीरीज़ में एक बार टॉपिक कंप्लीट हो जाने दो, एक दो वीडियो इसकी और बची हैं, वीडियो लेक्चर एक दो और है, उसके बाद मैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस मैट्रिक्स से रिलेटेड जितने भी होंगे वो सब करा दूंगी, ठीक है। बट एक बार टॉपिक कंप्लीट हो जाने दो, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन होंगे, ज़रूर होंगे, बस एक बार टॉपिक कंप्लीट हो जाए उसके बाद प्रॉपर्टीज़ इसकी आप लोग अच्छे से समझ लेना। Properties of eigen values, eigen values को हम LATENTVALUES भी कहते हैं, प्रॉपर वैल्यूज़ भी कहते हैं, कैरेक्टरिस्टिक वैल्यूज़ भी कहते हैं। फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, किसी भी कोई भी Square Matrix हो, देखो क्या होता है, एक Square Matrix है ए और इसका अगर हम ट्रांसपोज कर दें तो इन दोनों की जो EIGEN VALUES होंगी वो हमेशा सेम ही आएंगी। याद रखना, ए और उसके ट्रांसपोज की जो EIGEN VALUES होती है हमेशा सेम होती है। चीज़ आप करके देख सकते हो, कोई भी मैट्रिक्स उठाना उस पर अप्लाई करके देख लेना, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखते हैं पहले। इसने कहा है सेकंड पॉइंट में एक वर्ड आता है ट्रेस। ट्रेस का मतलब क्या होता है? ट्रेस का मतलब होता है, सिंपली समझ लेना, 1 2 3 4 5 6 7 8 10, ऐसे हमने कोई मैट्रिक्स बनाई है। इस मैट्रिक्स के जो डायगोनल के एलिमेंट्स हैं, जो डायगोनल्स के एलिमेंट हैं, उनका सम कहलाता है trace. Sum of diagonal elements क्या कहलाता है? ट्रेस, ठीक है। और यही चीज़ ट्रेस को हम दूसरा कुछ भी बोल सकते हैं, वो क्या है कि sum of its EIGEN VALUES, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। डायगोनल्स के एलिमेंट का सम और EIGEN VALUES का सम क्या होता है? हमेशा ट्रेस ही होता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। और अगर आप किसी भी मैट्रिक्स की, जैसे मैट्रिक्स है, इस मैट्रिक्स की अगर आप डिटर्मिनेंट निकालते हो तो जो डिटर्मिनेंट आती है वो किसके बराबर होती है? Product of its eigen values, product of its eigen values. अगर सम करोगे तो आपको ट्रेस मिलेगा, वो ट्रेस किसके बराबर होगा? किसी भी मैट्रिक्स के डायगोनल के एलिमेंट्स के। लेकिन जब भी आप डिटर्मिनेंट निकालते हो तो डिटर्मिनेंट अगर आप, आपके पास मैट्रिक्स नहीं दे रखी है, लेकिन आपको क्या दे रखी है? EIGEN VALUES दे रखी है। EIGEN VALUES आपको बोल दिया किसी भी मैट्रिक्स की EIGEN VALUES 1 2 3 हैं, तो उसकी जो डिटर्मिनेंट होगी वो क्या होगी? 1 इंटू टू इंटू थ्री यानी 6 उसकी डिटर्मिनेंट हो जाएगी। मतलब अगर आपके पास EIGEN VALUES है तो आप उनकी मल्टीप्लाई करके प्रोडक्ट करके उनका उसकी डिटर्मिनेंट फाइंड कर सकते हो, अगर आपके पास उसकी मैट्रिक्स भी नहीं है तो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ये चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। देखो अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी फोर्थ प्रॉपर्टी क्या बोलती है कि अगर किसी भी मैट्रिक्स की EIGEN VALUES हमने मानी है लैम्डा 1 लैम्डा 2 लैम्डा 3 अप टू लैम्डा एन तक हमने मान ली है, ठीक है। अगर आप क्या करो, देखो अगर ये कोई मैट्रिक्स थी, मैंने क्या किया, इस मैट्रिक्स में टू से मल्टीप्लाई कर दिया, two four six eight ten twelve fourteen nineteen twenty two sixteen, ठीक है। मैंने क्या किया, ए कोई मैट्रिक्स थी, इस मैट्रिक्स में मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। ए मैट्रिक्स थी, ये जो मैट्रिक्स थी हमारी, ये जो मैट्रिक्स थी, इसकी मैंने EIGEN VALUES मान ली है, यहाँ पे मैं निकाल के नहीं दिखाऊंगी, इसकी मैंने EIGEN VALUES मान ली है वन टू थ्री है, अपनी साइड से मान ली, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, इस मैट्रिक्स में टू से मल्टीप्लाई कर देती हूँ या किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर दूँ, टू से मैंने इसमें मल्टीप्लाई कर दिया ये, तो इसकी जो EIGEN VALUES होंगी वो मुझे निकालने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पता है कि जो हमारी पहले वाली मैट्रिक्स थी उसकी EIGEN VALUES ये हैं। तो मैं क्या करूँगी, अगर मुझे इसकी EIGEN VALUES निकालनी है तो मैं क्या करूँगी, फर्स्ट वाली की EIGEN VALUES में उस टू से ही मल्टीप्लाई कर दूंगी, तो क्या आ जाएगा टू फोर सिक्स, ठीक है। वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर lambda one lambda two lambda three up to lambda n तक किसी भी मैट्रिक्स की EIGEN VALUES हैं और हम उस मैट्रिक्स में किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तब हमें पूछा जाए कि नई मैट्रिक्स की इस के इंटू ए मैट्रिक्स की जो EIGEN VALUES होंगी वो क्या होंगी, वो वही होंगी। उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके नंबर से उसकी EIGEN VALUES में डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम किसी भी मैट्रिक्स की पावर कर देते हैं, मतलब हमारे पास कोई मैट्रिक्स थी, हमने क्या किया, ए इंटू ए कर दिया, ए स्क्वायर निकाल दिया, या फिर हमने ए क्यूब निकाल दिया, A into A into A. अब हमें, हमारे पास ए मैट्रिक्स की वन टू थ्री थी EIGEN VALUES, हमें पूछ रहा है वो ए थ्री की, तो हम क्या ए की पावर थ्री की EIGEN VALUES हमें पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसकी जो EIGEN VALUES है उनकी ही पावर कर देंगे, डायरेक्ट डायरेक्ट उनकी ही पावर कर देंगे, ठीक है। तो वही यहाँ पर कर रखा है। अगर ए इनवर्स का पूछता है, मान लो हमारे पास कोई मैट्रिक्स ए है, अब हमें पूछ रहा है कि आप ए इनवर्स का बताओ, तो हम क्या करेंगे, अगर इसकी लैम्डा वन है EIGEN VALUE, तो इसकी EIGEN VALUE क्या हो जाएगी, वन अपॉन लैम्डा वन, यानी लैम्डा वन इनवर्स। अगर इसकी टू है तो इसका टू का इनवर्स यानी वन अपॉन टू हो जाएगी। ये काम आपको सिंपल करना है। सिंपल क्या करना है, हर जगह ए की जगह आपको लैम्डा पुट कर सकते हो, ए की जगह आप EIGEN VALUES रख सकते हो डायरेक्ट निकालने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास यही लिखा हुआ है कि product of all eigen values determinant देता है, sum of all eigen values sum of diagonal elements के बराबर होता है, मतलब ट्रेस के बराबर होता है। कहा है कि लैम्डा हमने मान लिया कोई EIGEN VALUE थी किसी मैट्रिक्स की, अब लैम्डा प्लस के EIGEN VALUE हो जाएगी ए प्लस के आई की। देखो यहाँ पर क्या कहा है कि अगर हमारे पास कोई मैट्रिक्स है ए, इसकी EIGEN VALUE लैम्डा लैम्डा है, तो हमें पता है कि अगर हम किसी मैट्रिक्स में कोई नंबर ऐड करेंगे तो नंबर तो ऐड नहीं कर सकते, हम क्या करते हैं उस नंबर की आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई करने के बाद उस मैट्रिक्स में ऐड करते हैं, ठीक है। तो वही काम हम यहाँ पर करेंगे। मैंने अभी क्या कहा, EIGEN VALUE हम ए की जगह पर रख सकते हैं, तो हम क्या कर देंगे लैम्डा प्लस के आई। अब ये एक नंबर है, EIGEN VALUES क्या होती है, एक नंबर होती है, तो ये आई तो हम रखेंगे नहीं, आई तो हम तब यूज़ करते हैं जब हमें मैट्रिक्स में ऐड या सब्ट्रैक्ट करना होता है किसी नंबर को, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, अगर ए की EIGEN VALUE लैम्डा है और आपसे पूछा जाए ए प्लस लैम्डा आई की EIGEN VALUE, तो ए की जगह पे हम सिर्फ लैम्डा रख देंगे।
ए प्लस के आई, के आई की पूछी जाएगी तो हम ए की जगह पे लैम्डा रख देंगे, लैम्डा प्लस के जो हो जाएगी नई मैट्रिक्स की EIGEN VALUES हो जाएंगी। ठीक है, यहाँ पर के के साथ आई इसलिए लिखा है कि अगर वन टू थ्री फोर कोई मैट्रिक्स है, हम इसमें के को मतलब टू अगर हम इसमें ऐड करना चाहते हैं तो टू तो ऐड नहीं कर सकते ना, हम क्या करते हैं कोई भी उसके साथ एक मैट्रिक्स बना लेते हैं जो आइडेंटिटी हो, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगी, उतने ही ऑर्डर की आइडेंटिटी मैट्रिक्स बना करके एक नंबर से इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, देन इसमें ऐड करते हैं। बट EIGEN VALUE तो एक नंबर है तो इसलिए उसके साथ हम आइडेंटिटी को नहीं रखेंगे, सिर्फ लैम्डा प्लस के, यानी ये भी एक टू अगर टू अगर उसकी EIGEN VALUE है तो के हमने भी टू मान लिया तो टू प्लस टू फोर उसकी EIGEN VALUE हो जाएगी। सिंपल आप यहाँ पर समझो कि अगर आपके पास एक मैट्रिक्स ए है, उसकी EIGEN VALUE फाइव है, अब आपने क्या किया लैम्डा प्लस ए प्लस, आपने क्या किया ए प्लस सिक्स आई, ये एक नई मैट्रिक्स बना दी। अब आपको इसकी EIGEN VALUE निकालनी है तो आप क्या करोगे, ए की जगह पे ये रख दोगे बस five plus six is equals to eleven, तो इसकी EIGEN VALUE इलेवन हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आई क्योंकि ये मैट्रिक्स है इसलिए आई लिखा जाता है, नंबर में आई से मल्टीप्लाई करके आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करेंगे, बट एक नंबर है तो इसके साथ आप आई वाई कुछ नहीं लिखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है के इंटू लैम्डा, वही काम है कि अगर लैम्डा ए मैट्रिक्स की EIGEN VALUE है तो के लैम्डा के ए की हो जाएगी। ठीक है, जिस नंबर से मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई कर रहे हो उसी से उस मैट्रिक्स की EIGEN VALUES में मल्टीप्लाई कर दो तो आपको नए मैट्रिक्स की EIGEN VALUES मिल जाती हैं। अब इसने कहा है कि lambda one lambda two up to lambda n eigen values हैं ए की, तो ए माइनस लैम्डा आई का स्क्वायर की निकालनी है, तो क्या करो ए की जगह पे सिंपल लैम्डा पुट कर दो, ए की जगह पे सिंपल जो EIGEN VALUES हैं वो पुट कर देंगे। ठीक है, तो ए की जगह पे पहले लैम्डा वन रख देंगे, ए की जगह पे पहले लैम्डा वन रख देंगे तो ये फर्स्ट EIGEN VALUE आ गई। ए की जगह पे लैम्डा टू रख देंगे तो सेकंड EIGEN VALUE आ जाएगी। ए की जगह पे लैम्डा थ्री रख देंगे तो थर्ड आ जाएगी। ए की जगह पे लैम्डा एन रखा तो एनथ EIGEN VALUE आ गई। ठीक है, नेक्स्ट कहा है इसमें A and B two square invertible matrices, then prove that A B and B A have same characteristic roots. Characteristic roots मतलब EIGEN VALUES ही। अगर A और A and B दो कैसी हैं, इन्वर्टिबल मैट्रिक्स हैं। इसने कहा है A और B ये दो मैट्रिक्स इन्वर्टिबल है। इन्वर्टिबल होने का मतलब हो गया A B equals to B A equals to I. अब हम कह सकते हैं कि ये दोनों क्या हैं, एक दूसरे का इन्वर्स हैं, इन्वर्टिबल मैट्रिक्स हैं ये। ठीक है, ए और बी इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है मतलब ये वाली कंडीशन। ठीक है, तो इन तीन, इन दोनों के जो कैरेक्टरिस्टिक रूट होंगे वो हमेशा क्या होंगे, सेम ही होंगे। ठीक है, इसमें कहा है ए और बी एन रो वाली कोई Square Matrix है, इफ ए बी इन्वर्टिबल, अगर ए इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है तो मतलब इसने बोला है कि एक मैट्रिक्स है, बी एक मैट्रिक्स है, बट बोला है कि ए का इन्वर्स एग्जिस्ट करता है, मतलब ए एक इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है, तो हम ए इन्वर्स बी की अगर निकालेंगे और B B into A inverse की निकालेंगे तो वो क्या हो जाएंगी, इन दोनों के जो कैरेक्टरिस्टिक रूट होंगे वो क्या होंगे, सेम ही होंगे। ठीक है, ये चीज़ें आप ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जाने एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन में आपके पास काम आ सकती हैं। मैट्रिक्स अगर सिंगुलर है तो फिक्स है, अगर कोई मैट्रिक्स सिंगुलर है तो मतलब उसकी जो डिटर्मिनेंट होगी वो ज़ीरो होगी। तो इस ए मैट्रिक्स की हमें पक्का पता चल चुका है कि ज़ीरो जो होगी एक EIGEN वैल्यू होगी ही होगी। अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ जाती है किसी भी मैट्रिक्स की तो हम कह सकते हैं कि इसकी एक EIGEN वैल्यू ज़ीरो तो होगी ही होगी। ठीक है, अब नेक्स्ट का है कि अगर कोई भी ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, जैसे मैंने यहाँ पर एक ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बना दिया, सॉरी ढंग से बना देती हूँ, one four five zero two six zero zero three. अगर हमारे पास कोई भी ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है और उसकी हमें EIGEN VALUES पूछे तो हम डायरेक्ट बोल देंगे कि जो उसके डायगोनल के एलिमेंट्स होंगे वही उसकी EIGEN VALUES हो जाएंगी। तो मतलब ये, ये, ये क्या है इसकी EIGEN VALUES। कभी भी आपको ट्रायंगुलर मैट्रिक्स दे, ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में ऊपर ट्रायंगल बनेगा या फिर नीचे ट्रायंगल बनेगा, ठीक है, ये ज़ीरो बन गए ना, देखो नंबर से ऊपर ट्रायंगल बन रहा है या फिर नंबर से नीचे ट्रायंगल बनेगा, ठीक है। तो ऐसी जब भी आपको कोई भी मैट्रिक्स मिले, ये तो ज़ीरो है, ठीक है, तो ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में हमेशा जो भी डायगोनल के एलिमेंट होंगे वही क्या हो जाएंगे, आपकी EIGEN VALUES हो जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास कहा है कि अगर लैम्डा किसी भी ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की EIGEN VALUE है तो वन अपॉन लैम्डा भी उसकी EIGEN VALUE होगी, ठीक है, फिक्स है। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी क्या होती थी, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स में होता था A into A dash equals to I, ठीक है। तो इसने कहा है कि अगर लैम्डा एक मैट्रिक्स की, अगर कोई matrix A A dash I की प्रॉपर्टी को फिल, फुलफिल करती है, तब हम बोल सकते हैं कि जो उस ए की EIGEN VALUE होगी, जो भी इस ए की EIGEN VALUE होगी, ठीक है, तो इस ए की एक और EIGEN VALUE हम वन अपॉन लैम्डा बोल सकते हैं अपने आप ही, ठीक है। तो जहाँ भी आपको कहे कि भाई ए एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स जब भी आपको बोलेगा तो एक इसकी अगर EIGEN VALUE लैम्डा है तो दूसरी इसकी वन अपॉन लैम्डा अपने आप हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आपके पास कुछ प्रॉपर्टीज़ जिन पर बेस्ड क्वेश्चंस हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ में आपको इनसे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस करा दूंगी, बस एक बार थ्योरी कंप्लीट हो जाने दो, एक दो वीडियो का काम और बचा है इसमें, इसलिए मैं ज़्यादा लेंदी वीडियोस नहीं बना रही हूँ क्योंकि ज़्यादा लेंदी वीडियोस देखने में भी प्रॉब्लम करती है और मुझे बनाने में भी प्रॉब्लम होती है। एक वीडियो को बनाने में मेरा काफ़ी टाइम कंज्यूम हो जाता है, इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम होती है। कुछ लोग बोलते हैं मुझे कि लेंदी वीडियोज़ बनाओ या फिर प्रैक्टिस क्वेश्चन लाओ, एक दिन में मैं दो वीडियो अपलोड कर देती हूँ फिर भी, ठीक है, तो वो ही मेरे लिए काफ़ी हो जाता है, उसमें मेरा काफ़ी टाइम कंज्यूम हो जाता है। जितना मेरे से पॉसिबल हो पा रहा है मैं उतना कर रही हूँ। बाकी बुक्स को ज़रूर प्रेफर करो अपने आप, ठीक है। एक बेसिक चीज़ें जो हैं वो मैं यहाँ पे क्लियर करा रही हूँ। एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो और ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन हम कर लेंगे, बस एक बार थ्योरी कंप्लीट हो जाए तो टॉपिक जैसे ही कंप्लीट होगा उसके साथ ही हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करते रहेंगे, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना।